योग निंद्रा योग और निंद्रा दोनों जैसे जैसे एक दूसरे के साथ मिलते हैं तो हमारी बोड़ी को एनरजाइज करते हैं नमश्कार मैं अनिर्की कुमारी इंब्रिंट NLP Master Life Coach आज आपके साथ जुड़ा हूँ और आपको एक बहतरी टेकनिक दे रहा हूँ कि किस तरह से आप इस टेकनिक के साथ अपने आपको जोड़ करके हर रोज अपने आपको एनरजाइज कर सकते हैं परकर्ति की उस उर्जा को उस एनर्जी को अपने अंदर लेते हुए अपने आप को ठीक कर सकते हैं और अपने आप को अपने सपनों के लिए हमेशे आप त्यार कर सकते हैं चलिए इस अद्गुत टेक्निक का आना अठाते हैं सबसे पहले या तो आप लेट जाएं या बिना हिले डुले किसी चेर पर पैट जाएं ज़्यादा बैटर होगा कि आप लेट जाएं चाहे योगा मैट पर या बैड पर लेट देश मैं अपने पैरों को खोलें दोनों पैरों के बीच में कम से कम एक फिट का डिस्टेंस रखें और अपनी हथेलियों को उपर की तरफ रखें अब एक बार अपने स्रीर को डिला छोड़ते हुए एक गहरी सांस लें कुछ शंग उश को अपने अंदर रोक के रखें और फिर मुझ से छोड़ दें एक बार फिर एक गहरी सांस लें इन्हेल करें मैं दस्ता किलता हूँ 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 आप इस सांस को मुझ से छोड़ दें एक बार फिर इन्हेल करें कुछ शंग अपने सांस को रोकें ऐसे मुझ से छोड़ दें रिलेक्स बिल्कुल रिलेक्स अब महसूस करें कि जैसे जैसे आप शंस लेकर रिलीज करते हो शंस को तो वैसे वैसे आपका सरीर हलका और हलका होता जा रहा है किसी भी जगे कोई एठन ना रहने दें अपने पैरों में अपने गुटनों में अपने जांग में अपने हिप्स में अपनी पीठ में या आपके हाथों में सब को रिलेक्स चोड़ दें सांस को नॉर्मल अपने आप शवता है जाने में शवता है आना बिल्कुल भी किसी तरह का प्रियास ना करें अब एक बार आपके कानों में बाहर से आने वाली आवाज पर फोकस करें सुने कौन कौन सी आवाज आ रही है एक आवाज पर रुके नहीं और आवाजों को ढूने और किस चीज की आवाज ग्रेट अब अपने ध्यान को अपने अंदर की आवाजों को सुने की तरफ ले जाएं और देखें कि आपके अंदर से कैसी कैसी आवाजे आ रही हैं किसी भी इक आवाज पर न रुके उसके पार आने वाली अगली आवाज तक पहुँचें ग्रेट अब अपने ध्यान को अपने पैरों की उंगलियों पे ले जाएं दोनों पैर की पंजों को देखते हुए आज पहली बार महशूस करें कि किस तरह की सेल्स हैं यहां पर किस तरह की हड़ियां हैं किस तरह की हड़ियों के बीच में बोन मेरों हैं कैसे बनी हैं आपकी पैरों की यह उंगलियां कैसे हर रोज इनके पास जरूरत का बलड और ओक्षीजन पहुँच रही हैं फिल करें अपने इस पैर की उंगली में होती वोई जनजनाहट क्योंकि वहां पर भी खून का और ओक्षीजन का फ्लो हो रहा है अब अपने ध्यान को पंजों की से लेकर के वो टकने तक के पैर में लेकर आएं और वहां भी उसको उपजर्व करें उपजर्व करें वहां का टैंपरेच्चर उपजर्व करें वहां पर होती हर एक्टिविटी अब अपने ध्यान को अपने एंकल से अपने गुठने के ज्वाइंट तक लेके आए देखें किस तरह की मास्पेशिया है, किस तरह की हट्टी है कैसे यहां भी ब्लड सर्पुलेशन हो रहा, एनर्जी वा प्लोग हो रहा इसका टेंप्रीचर देखें, गरम है या ठंडर, अपने ध्यान को घुठने से थाई के बीच में लेके हैं से भी माइनूटली ओप्चार्व करें अब अपने ध्यान को अपने पैरों के ज्वाइंट से और नाभी तक के एरिये में लेकें देखें अपने लेवर को, देखें किस तरह यह लेवर आपके लिए काम कर रहा है किस तरह से हर रोज, हर शन आपके लिए आपको मिला हुआ एक गिफ्ट हर वक्त आपके सरीर के लिए कारियरत रहता है अब अपने ध्यान को अपने नाभी से और कंधों के बीच के सरीर के लेके देखें अपने लंज को हर रोज आपको भार से उक्सिजन लेकर के फिल्टर करते हुए आपकी बोड़ी तक पहुचा रहे है अब ध्यान दीजिए अपने हार्ट की और जो हर शन आपके लिए धड़क रहा है थेंक्यू बोड़ी है इनको जो भिना कहे हर दिन हर पल आपके लिए कारियर रहते हैं अब अपने ध्यान को अपने शोल्डर्स के जोइंट से और पूरे हाथ में लेके आएं देखें वहाँ का टेंपरेचर देखें वहाँ पर होती हुई क्रियाय किस तरह वहाँ पर जंजनाट हो रही है अब अपने ध्यान को अपनी गरढ़ से उपru लेके चले बात करें अपने और्गन से किस तरह आपकी जीव हर टेस्ट आपको दे रही है किस तरह आपके कान हर उस अच्छी आवाज को आप तब पोचा रहा है अब ध्यान दे अपनी आखों पे जो आपको प्रकरती के सुन्दर रंग दिखा रहे है अब ध्यान दे अपनी स्कीन पर जो हर वक्त आपको टेंपरिचर महश्शूस करा रहे है और अब आपने ध्यान को अपने दिमाग में ले जाएं देखें किस तरहें का सर्कुलेशन है वहाँ पर किस तरहें का कारिय चल रहा है किस तरहें का टेंपरेचर है किस तरहें फ्लोफ बलड है फ्लोफ एनर्जी ग्रेट अब अपने बालों की हर सेल्स तक को उबजरू करें कि किस तरह वो सेल्स आपके बालों को एनर्जी दे रही हैं और किस तरह वो बाल आपको शुन्दर बना रहे हैं आज आपने अपने पूरे शरीर को उबजरू किया गा अब अपने आप को अपने सरीर से बाहर निकल करके देखिए कि सरीर में किस तरह अनर्जी का फ्लो हो रहा है उपर से नीचे तक पूरे सरीर में एक फ्लो अनर्जी है जो बहे रही है आपकी हर नसमे से हर सेल्स तक उसको उबज़र्व करते हुए देखिए श्यांती से खड़े होकर अपने सरीर से बाहर निकल कर कितना सुंदर सरीर है कितनी एनर्जी है इसमें आप इस यूनिवर्स के एक बहुत ही एनर्जेटिक बोड़ी है उस बोड़ी को देखे उपर से जे तक बहती हुई पूरी एनर्जी को देखे आप सुंदर और सुंदर हो रहे है आपके सरीर पे कोई भी ब्लैक स्पोर्ट नहीं है पूरी तरह से एक दम सुंदर सरी चमचमाती हुई एनर्जी उसमें से आपको दिखाई दे रही हार नसमें से बहती है आप एक स्वस्त शुरूर वेक्ती हैं आप इस दुनिया में एक एनर्जाइस्ट पोड़ी हैं जो हर वक्त अपने लिए समाज के लिए और मानोता के भलाई के लिए प्रेरित रहते हैं आप में वो विचार हैं जो आप हमेशा आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते हैं आप अपने आप को ही नहीं दूसरों के लिए भी एक इंस्प्रेशन हैं क्योंकि आप खुद की काभिलियत पर विश्वास करते हैं अपने दोस्तों के साथ हमेशा शहयो करते हैं अपने parents की अविलाशाओं को हमेशा पूरा करते हैं क्योंकि आप अद्भूत हैं देखे आप इस universe में किसलिये आए हैं क्या है मकसद आपकी life का किस तरह आप इस दुनिया को और भेतर और भेतर और भेतर बना सकते हैं अपनी creativity को यूज करना आपको आता है और इस creativity को यूज करते हुए आप हमेशा आगे बढ़ते हैं देरे देरे एक बार फिर अपनी सांसों पे ध्यान देने की कोशिश करें किस तरह वो सांसे आपके अंदर जा रहे हैं किस तरह से वो आपके बोरी जदक पहुंच रही लंग्स के दौरा देखिए इस oxygen रूपी अंडर्जी को अपने बोरी में फ्लो होते हुए अब धेरे धेरे अपने अंदर की आवाजों को शुना शुरू करें और आप चाहें तो आप बाहर की आवाजों को शुनना शुरू करें या इसी तरह ही आप इसी स्थीती में अपने आप को रख कर सो सकते हैं और लंबे समय तक भी रख सकते हैं और जब बाहर आना चाहते हैं तब बाहर की आवाजों को शुनना शुरू करें और धीरे धीरे अपनी चेतना में लोटे अपनी हाथों और पैरों के उंग्लियों को इलाना शुरू करे और दोनू हाथों को आपस में रगड़ते हुए अपनी आखों पे रखे और आखों को धीरे धीरे खोले अब आप बैठ सकते हैं और आँके भोल कर अपने चेहरे पे वो एनरजी महसूस कर सकते हैं जो आपने अभी तक देखे मैं आज़ा करता हूँ कि ये मेडिटेशन आपको यदि आपने दस मिनट हर रोज किया तो आपको दो गुंते की नींद को पूरा करेगा आपको नई एनरजी देगा आपके शपनों को पूरा करने में आपको आगे बढ़ने में और नई उमंगों के साथ जीने में यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसको शेर कर अपने दोस्तों तक और बैल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच पाएं जैहिंद जैभर